हेलो दोस्तों, आप सभी का मैं अपने चैनल पे welcome करता हूं। आपकी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए हर दिन मैं आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का एक सेट लेकर आता हूं और यह सिलसिला तब तक चलता रहेगा जब तक कि आपका सिलेक्शन किसी न किसी नौकरी के लिए नहीं हो जाता है। तो आइए शुरुआत करते हैं और देखते हैं आज के सेट में कौन से क्वेश्चन लिए गए हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो प्लीज़ लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन जो है वो हमारा पहले क्वेश्चन में दिया गया है पित्तरस निर्मित होता है। आपको बताना है पित्तरस निर्मित होता है तो किसके द्वारा होता है। आपके सामने चार ऑप्शन है और सही उत्तर आपको बताना है कि पित्तरस किसके द्वारा निर्मित होता है। तो देखिए चारों विकल्प आपके सामने हैं और इसमें जो डी वाला ऑप्शन देख रहे हैं ना, ये बिल्कुल सही होगा, यकृत द्वारा यह निर्मित होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है श्वसन, रेस्पिरेशन जिसे बोला जाता है, निम्नलिखित में से कैसी अपक्रिया है। देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, ये सब के सब अपक्रियाओं के प्रकार है, लेकिन श्वसन कैसी अपक्रिया है आपको बताना है। चारों विकल्प में से जो सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो देखिए श्वसन में ऊर्जा मुक्त होती है, इसलिए जो आप सी वाला ऑप्शन देख रहे हैं बिल्कुल सही होगा, क्योंकि यह ऊष्माक्षेपी अपक्रिया है। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, अगले क्वेश्चन में दिया गया निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा शोषी अपक्रिया है। देखिए नीचे कई अपक्रियाएं दी गई हैं, आपको बताना है इसमें से कौन सी अपक्रिया ऊष्मा शोषी है। तो देखिए चारों विकल्प आप देख रहे हैं ना, इसमें बी वाला जो ऑप्शन है आपके सामने बिल्कुल सही होगा, क्योंकि यह अपक्रिया कैसी है, प्रकाश संश्लेषण एक ऊष्मा शोषी अपक्रिया है, इसमें ऊष्मा का अवशोषण होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन भौतिक प्रक्रिया नहीं है। नीचे जो प्रक्रिया दी गई है इसमें से बताना है कौन भौतिक प्रक्रिया नहीं है। चारों ऑप्शन आप देख लीजिए और सही उत्तर आपको बताना है। तो देखिए इसमें जो आप डी वाला ऑप्शन देख रहे हैं, फलों का पकना जो है यह एक रासायनिक प्रक्रिया है, ना कि भौतिक प्रक्रिया, इसीलिए डी वाला विकल्प इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है। आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है। चारों विकल्प आपके सामने हैं और सही उत्तर आप जल्दी से बता दीजिए। इसमें जो बी वाला ऑप्शन देख रहे हैं बिल्कुल सही होगा, वायु का द्रवीकरण, ये बिल्कुल सही उत्तर होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित विद्युत अपघटनों के विलयन में से किसको कार की बैटरी में प्रयोग किया जाता है। आपको बताना है निम्नलिखित विद्युत अपघट्यों के विलयन में से किसको कार की बैटरी में प्रयोग किया जाता है। चारों विकल्प में से जो जो भी उत्तर सही है वही आपको बताना है, उसके अलावा कोई नहीं बताना है। तो देखिए इसमें सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, सल्फ्यूरिक अम्ल, जिसका सूत्र होता है, रासायनिक सूत्र होता है H two S O four. अगला क्वेश्चन है हमारा, पाचन तंत्र के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। देखिए एंजाइम दिए गए हैं और पोषक तत्व दिया गया है। तो देखिए इसके लिए नीचे जितने भी विकल्प दिए गए हैं आपको बताना है कौन सा सही होगा। चारों आप जैसे तीनों ये आप एंजाइम देख लीजिए, पोषक तत्व देख लीजिए और देख लीजिए नीचे से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो देखिए इसमें चारों चारों ऑप्शन में से डी वाला बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। डी में क्या दिया गया है, केवल थ्री। केवल थ्री का मतलब क्या है कि जो आपके सामने ये दिख रहा है ना, ये वाला बिल्कुल सही है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, अगले क्वेश्चन में दिया गया है सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक, जिसे जी से कैपिटल जी से डिनोट किया जाता है। देखिए कैपिटल जी और स्मॉल जी में फर्क आप जानते रहिएगा, यह एक कांस्टेंट होता है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं अभी। इसका मान निम्नलिखित में से क्या होता है आपको बताना है। तो देखिए अगर 9.8 की बात करेंगे तो ये स्मॉल जी की वैल्यू होती है, लेकिन कैपिटल जी की वैल्यू अगर हम बात करते हैं तो देखिए क्या होता है, इसमें जो आप बी वाला ऑप्शन देख रहे हैं ना, ये बिल्कुल सही होगा, six point six seven three into ten power minus eleven, ये ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी पर भार की तुलना में होगा। देखिए अगर द्रव्यमान पूछा जाएगा तो द्रव्यमान जो होता है वस्तु का जो पृथ्वी पर होगा वही चंद्रमा पर भी होगा, लेकिन अगर आपसे भार पूछा जाएगा तो जितना पृथ्वी पर होगा उसका एक बटे छह भाग होता है, इसको ध्यान रखिएगा। उसका क्या होता है, एक बटे छह भाग होता है, क्योंकि जी का मान जो होता है वहां पे जितना यहाँ पृथ्वी पर होता है स्मॉल जी का मान, वहां उसका वन बाई सिक्स होता है, इसीलिए ऐसा होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी तीर के एक सिरे को धनुष की तनित डोरी पर रखकर खींचने से उसमें ऊर्जा संचित हो जाती है, या ऊर्जा कौन सी है। देखिए अगर धनुष पर तीर रखा जाता है और उसको खींचा जाता है तो आपको बताना है उसमें कौन सी ऊर्जा संचित होती है। आपके सामने चार विकल्प हैं और सही उत्तर आपको बताना है। तो इसमें जो है स्थिति ऊर्जा संचित हो जाती है, इकट्ठा हो जाती है, वही बाद में गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है, जिसकी वजह से तीर जाके इतना दूरी तक जा करके अगले को भेद पाता है, अपने लक्ष्य को भेद पाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, बिहार राज्य सभा, बिहार बिहार राज्यसभा पुरस्कार के तहत दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है। आपको बताना है बिहार राज्यसभा पुरस्कार के तहत दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है। चारों विकल्प में से जो सही उत्तर है वो आपको बताना होगा। तो देखिए इसमें जो आप बी वाला ऑप्शन देख रहे हैं ना, बी में क्या दिया गया है, डॉक्टर राजेंद्र शिखर सम्मान इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसने डॉक्टर शिखर डॉक्टर राजेंद्र शिखर सम्मान प्राप्त किया है? आपको उस व्यक्ति का नाम बताना है जिसने डॉक्टर राजेंद्र शिखर सम्मान प्राप्त किया है। चारों विकल्प में से जो सही उत्तर है वो आपको बताना होगा। तो देखिए जो इसमें सी वाला ऑप्शन देख रहे हैं ना, रा, राजेंद्र माथुर। राजेंद्र माथुर जो आप देख रहे हैं बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, विद्यापति पुरस्कार के तहत दी जाने वाली पुरस्कार राशि है, आपको बताना है विद्यापति पुरस्कार के तहत दी जाने वाली पुरस्कार राशि कितनी है। चारों विकल्प आप देख लीजिए और सही उत्तर आपको बताना है। तो इसमें जो आप ए वाला ऑप्शन देख रहे हैं ये इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही होगा, क्योंकि वह राशि जो है वो पचास हजार है, इसलिए ए वाला विकल्प जो है बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, आर्यभट्ट पुरस्कार किस क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य हेतु प्रदान किया जाता है? आर्यभट्ट पुरस्कार किस क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य हेतु प्रदान किया जाता है? चारों विकल्प आप देख लीजिए और सही उत्तर बता दीजिए कौन सा होगा। तो यह विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है, इसलिए बी वाला विकल्प जो आपके सामने है ये बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, नोबेल पुरस्कार की स्थापना किस देश में की गई थी? नोबेल पुरस्कार की स्थापना किस देश में की गई थी? चारों विकल्प आप देखते हैं और चारों विकल्प में जो सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो यह स्वीडन, स्वीडन में की गई थी, इसलिए डी वाला विकल्प आपके सामने जो दिया गया है बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है, शांति के अलावा अन्य नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष कहाँ वितरित किए जाते हैं? शांति के अलावा अन्य नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष कहाँ वितरित किए जाते हैं? चारों विकल्प में से जो सही उत्तर है वो आपका बी वाला है, स्टॉकहोम इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, सीवी रमन को किस क्षेत्र में कार्य करने के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? सीवी रमन को किस क्षेत्र में कार्य करने के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो इसमें जो चारों ऑप्शन दिए गए ना, इसमें डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, प्रकाश प्रकीर्णन। प्रकाश प्रकीर्णन इसके क्षेत्र में इन्होंने कार्य किया था, जिसके लिए उन्होंने नोबेल पुरस्कार जो है प्राप्त किया था। देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रतिवर्ष कितने नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं? प्रतिवर्ष कितने नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं आपको बताना है। तो प्रतिवर्ष जो है वो छह नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं, इसलिए बी वाला ऑप्शन जो दिया गया है बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, शुरुआत में नोबेल पुरस्कारों की पांच श्रेणियां थीं, जिन निम्नलिखित में से छठी श्रेणी कौन सी है जिसे बाद में जोड़ा गया था? आपको बताना है शुरुआत में नोबेल पुरस्कारों की पांच श्रेणियां थी, लेकिन छठी श्रेणी को बाद में जोड़ा गया, तो वो श्रेणी कौन सी है? तो देखिए चारों ऑप्शन में से जो सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो देखिए अर्थशास्त्र वाला जो आप देख रहे हैं ना, ये वाला ऑप्शन, यही विकल्प सही होगा क्योंकि यही श्रेणी बाद में जोड़ी गई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विषय पर नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है? आपको बताना है निम्नलिखित में से, जैसे नीचे चार विषय दिए गए हैं, किस पर नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है? चारों ऑप्शन में से सही उत्तर आपको बताना है। तो इसमें देखिए जो ए वाला ऑप्शन देख रहे हैं बिल्कुल सही होगा, इस पर नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता, गणित पर, गणित पर नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार किसके द्वारा स्थापित किया गया था? अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार किसके द्वारा स्थापित किया गया था? चारों विकल्प में से जो बी वाला ऑप्शन देख रहे हैं, स्वीडन का केंद्रीय बैंक, इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? अर्थशास्त्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन में से जो सी वाला ऑप्शन है इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही होगा, क्योंकि सबसे पहले अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार जॉन टिनबर्गेन और रेगनर फ्रिस को दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार विजेता भारतीय अमर्त्य सेन किस क्षेत्र में कार्य के लिए प्रसिद्ध हैं? नोबेल पुरस्कार विजेता भारतीय अमर्त्य सेन किस क्षेत्र में कार्य के लिए प्रसिद्ध हैं? चारों ऑप्शन में से सही उत्तर जो है वो आपको बताना है। तो वो जो है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रसिद्ध हैं, इसलिए बी वाला विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, अमर्त्य सेन को किस वर्ष अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला? आपको बताना है अमर्त्य सेन को किस वर्ष में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला। चारों विकल्प आपके सामने है, इसमें से सही उत्तर आपको बताना है। तो इनको वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में नोबेल पुरस्कार मिला था, इसलिए ए वाला ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी भारतीय को प्रथम नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया गया था? आपको बताना है किसी भारतीय को प्रथम नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया गया था। चारों विकल्प में से सही उत्तर आपको बताना है। तो इसमें ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, साहित्य के क्षेत्र में ए वाला विकल्प जो है बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारा, मैरी क्यूरी को दो नोबेल पुरस्कार किन श्रेणियों में मिले थे? मैरी क्यूरी को दो नोबेल पुरस्कार किन श्रेणियों में मिले थे? चारों विकल्प आप देख लीजिए और सही उत्तर आपको बताना है। तो इनको भौतिकी और रसायन विज्ञान दोनों क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार मिला था, इसलिए ए वाला ऑप्शन जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसे अनवरत शांति संघर्ष के लिए 2010 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? आपको बताना है निम्नलिखित में से किसे अनवरत शांति संघर्ष के लिए 2010 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो इसमें जो आप डी वाला ऑप्शन देख रहे हैं बिल्कुल सही होगा, लियू जिया ओबो इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसे शांति का नोबेल पुरस्कार नहीं मिला था? नीचे जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से बताना है किसे शांति का नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया था, नहीं मिला था। तो इसमें जो आप बी वाला ऑप्शन देख रहे हैं, बी में क्या दिया गया है, विंस्टन चर्चिल इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा, इनको शांति का नोबेल पुरस्कार नहीं मिला था। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से, अगले क्वेश्चन में दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य मौलाना मजहरुल हक से संबंध नहीं रखता? आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा कार्य मौलाना मजहरुल हक के हक से संबंध नहीं रखता है। चारों ऑप्शन आपके सामने है और सही उत्तर आपको बताना है। जो सही उत्तर लगे आपको वही जल्दी से आप बता दीजिए। देखिए इसमें जो आप डी वाला ऑप्शन देख रहे हैं ना, डी में क्या दिया गया है, अशोक पेपर मिल की स्थापना। इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भिखारी ठाकुर द्वारा रचित नाटक है। आपको बताना भिखारी ठाकुर किसके द्वारा रचित नाटक है। चारों ऑप्शन में से सही उत्तर आपको बताना है। तो ये जो है इसके लिए जो सही उत्तर है वो आपका ए वाला है, विदेशिया। इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार गौरव सम्मान देने की शुरुआत बिहार के किस मुख्यमंत्री ने की? बिहार गौरव सम्मान देने की शुरुआत बिहार के किस मुख्य मुख्यमंत्री ने की थी? तो देखिए इसमें जो आप डी वाला ऑप्शन देख रहे हैं ना, नीतीश कुमार, नीतीश कुमार ने यह शुरुआत किया था, इसलिए डी वाला विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बिहार कला पुरस्कार प्रतिवर्ष कब दिया जाता है? बिहार कला पुरस्कार प्रतिवर्ष कब दिया जाता है? चारों विकल्प में से सही उत्तर आपको बताना है। तो ये जो है 18 अक्टूबर को दिया जाता है, इसलिए इसमें जो डी वाला ऑप्शन है बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार शताब्दी पत्रकारिता सम्मान के तहत आने वाले भारतीय सम्मान ग्रहण करने के पात्र हैं। ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन है हमारा, बिहार शताब्दी पत्रकारिता सम्मान के तहत आने वाले भारतीय सम्मान ग्रहण करने के पात्र हैं। तो देखिए चारों ऑप्शन आपके सामने हैं और सही उत्तर जो है वो आपका बी वाला है, केवल महिला पत्रकार इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, छाया पत्रकारिता सम्मान की पुरस्कार राशि निर्धारित है। आपको बताना है वो राशि कितनी है। छाया पत्रकारिता सम्मान में जो निर्धारित राशि है वो कितनी है। तो इन चारों ऑप्शन में से जो सही उत्तर है वो आपका बी वाला है, एक लाख इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, भिखारी ठाकुर पुरस्कार, भिखारी ठाकुर पुरस्कार किस भाषा के साहित्यकार को दिया जाता है? भिखारी ठाकुर पुरस्कार किस भाषा के साहित्यकार को दिया जाता है? इसमें सी वाला ऑप्शन जो आप देख रहे हैं ना, भोजपुरी, भोजपुरी भाषा के साहित्यकार को दिया जाता है, इसलिए सी वाला विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। दूसरा अगले क्वेश्चन में दिया गया, मच्छरों के काटने से कौन सी बीमारी नहीं होती है? आपको बताना है मच्छरों के काटने से कौन सी बीमारी नहीं होती है। तो इसके लिए डी वाला विकल्प सही होगा, कोरोना। कोरोना जानते हैं कितना परेशान किया था सबको, इसके लिए यही उत्तर सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, बिहार राज्य की सीमा किस देश से जुड़ती है? आपको बताना बिहार राज्य की सीमा किस देश से जुड़ती है। तो देखिए इसमें जो आप डी वाला ऑप्शन देख रहे हैं, नेपाल, नेपाल बिल्कुल सही उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन है हमारा, वैशाली जिले के पूरब में कौन सा जिला है? वैशाली जिले के पूरब में कौन सा जिला है आपको बताना है। तो चारों विकल्प में से जो आप ए वाला ऑप्शन देख रहे हैं, समस्तीपुर, इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, धान के खेतों में जुताई कब की जाती है? धान के खेतों में जुताई कब की जाती है, किस मंथ में की जाती है आपको बताना है। तो सब इसको अच्छे से जानते हैं, धान के खेतों में जुताई आठ सॉरी जून में की जाती है, इसको ध्यान रखिएगा, इसलिए सी वाला विकल्प जो है बिल्कुल सही होगा। और अगला क्वेश्चन है हमारा, बरसात में बोई जाने वाली फसल को क्या कहते हैं? बरसात में बोई जाने वाली फसल को क्या कहते हैं? तो इसमें जो चारों ऑप्शन है, इसमें जो सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो इस प्रश्न के लिए जो सही उत्तर है सी वाला है, इसको ध्यान रखिएगा खरीफ। अगर आप भी किसान के घर के हैं तो प्लीज़ ऑप्शन में एस लिखिएगा और कमेंट बॉक्स में एस जरूर लिख दीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। और चैनल पे अगर आप नए हैं तो जुड़ जाइए, क्योंकि हर दिन मैं आपके लिए ऐसा ही practice set लाता रहूँगा। धन्यवाद।